नमस्कार, आपके साथ मैं रोहित कुमार, आप हैं News4Nation पर। बीते 21 जुलाई को बिहार के मुजफ्फरपुर में जिस तरीके से आशुतोष शाही की हत्या हुई, उसके बाद से कई तरह के सवाल तैर रहे हैं। इस पूरे मामले में छह लोगों के खिलाफ नामजद जो है FIR दर्ज की गई है, जिसमें से तीन लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है। तो दूसरी तरफ तीन लोगों की तलाश तेज कर दी गई, जिसमें मंटू शर्मा नाम का कुख्यात भी शामिल है। उत्तर बिहार के लिए नासूर बना हुआ मंटू शर्मा पिछले कई सालों से फरार चल रहा है और पुलिस लगातार उसको गिरफ्तार करने की कोशिश में जो है वह विफल होती नजर आ रही है। इन तमाम खबरों के बीच में जिस तरीके से उत्तर बिहार की राजधानी कहे जाने वाले मुजफ्फरपुर में देर रात प्रॉपर्टी डीलर जो है आशुतोष शाही की हत्या हुई, उनके साथ साथ दो और लोगों को जिस तरीके से अपराधियों ने मौत के घाट उतार दिया, उसके बाद कई तरह के सवाल पुलिस पर खड़े हो रहे हैं। सवाल इस बात को लेकर के कि आखिर ये सुशासन किस तरह का है जहां पर जो है दिन दहाड़े जो है किसी व्यक्ति की हत्या हो जाए। आशुतोष शाही मूल तौर पर जमीन के कारोबार से जुड़े हुए थे, समाज सेवी थे। बीजेपी इसको लेकर के जो है लगातार नीतीश और तेजस्वी सरकार पर हमला बोल रही है। तो दूसरी तरफ आशुतोष शाही की पत्नी, जिनके बयान के आधार पर पूरी FIR लॉन्च की गई है, उन्होंने उस बयान में क्या कुछ कहा है, उनकी उन्होंने अपनी पत्ते अपने पति की हत्या के पीछे किन लोगों को जिम्मेवार ठहराया है, विस्तार से आपको हम वो पूरी FIR दिखा रहे हैं। दरअसल ये पूरी FIR जो है News4Nation पर आप देख रहे हैं। आ, उनकी जो पत्नी है आशुतोष शाही, उनकी पत्नी का नाम है दीपन्विता, करीब 40 साल उनकी उम्र है और यहाँ से ये पूरी कहानी जो है वो, वो उन्होंने पूरी शिकायत ये पूरी है वो लिखी है। 21 तारीख की रात में हत्या हुई है, 22 तारीख को ये FIR लॉन्च हुई है और शाम के करीब 5 बजे का ये वक्त है जब ये FIR लॉन्च हो रही है। आ, मिठनपुरा में किराए के मकान में मंटू शर्मा, राजकिशोर शर्मा, इस तरह के नामों का जिक्र है, उसको आपको आगे बताएंगे। अब यहाँ पे जो है कि जो बातें इसमें लिखी गई हैं, अगर उस पर जाएं तो मंटू शर्मा गिरोह का सरगना है। मेरे पति के द्वारा मुझे कई बार बताया गया कि उपरोक्त दोनों जमीन विवाद को लेकर के मंटू शर्मा व उसके गैंग के अन्य सदस्य हमारे पति के जान के दुश्मन हो गए हैं, जो कभी भी उनकी हत्या करवा सकते हैं। इस बात की जानकारी मेरे पति के द्वारा मुझे व कुछ अन्य करीबी लोगों को भी दी गई थी। इस बाबत मेरे पति ने लिखित सूचनार्थ पुलिस प्रशासन को पूर्व में जो है वो दी थी और इसकी आशंका आशंका जताई थी कि निजी गार्ड के साथ साथ उन जो है वो बुलेट प्रूफ गाड़ी से चलते थे, क्योंकि उनको डर था कि उनकी हत्या हो सकती है। अब देखिए वाकया जिस दिन हुआ यानी कि 21 जुलाई शाम करीब चार पाँच बजे का ये वक्त है जब लगातार उनको फ़ोन पर आ, फ़ोन आ रहा था। उसके बाद रात करीब नौ बजे मेरे पति निजी सुरक्षा गार्ड व चालक के साथ अपनी स्कॉर्पियो गाड़ी गाड़ी से घर से निकले। उस रात्रि में समय समय करीब साढ़े ग्यारह बजे मुझे टेलीफोन के माध्यम से सूचना मिली कि वकील कासिम हुसैन उर्फ डॉलर पिता इकबाल हुसैन के जो हाई स्कूल के पास जो नगर थाना में उनका घर है, वहाँ पर अपराधियों द्वारा मेरे पति एवं तीन निज, तीनों निजी गार्डों की गोली मारकर उनको जख्मी कर दिया गया, जिसमें मेरे पति की घटनास्थल पर ही मौत हो चुकी है तथा निजी गार्ड को स्थानीय लोगों एवं प्रशासन के सहयोग से अस्पताल लेके जाया गया है। इलाज के दौरान ही उसी रात्रि में दो निजी गार्ड राहुल कुमार, जिसकी उम्र करीब चौंतीस साल थी, और दीन जो है उनकी मौत हो गई। उत्तर प्रदेश के वो रहने वाले थे निजामुद्दीन, ये लिखा गया इस FIR में। पत्नी के बयान के मुताबिक अपराधियों की गोलीबारी से साजिश करता वकील कासिम हुसैन उर्फ डॉलर, जैसे घर पर ही पूरी वारदात हुई है, उसके बारे में वो लिख रही हैं कि कहती हैं कि पिता जो आ, नगर थाने के पास रहता है, मुजफ्फरपुर के एक बड़ी साजिश व सोची समझी रणनीति के तहत हत्या करवाने की नीयत से मेरे पति को अपने घर पर बुलवाता है। आपराधिक हत्या करने के बाद मेरे पति के निजी गार्ड निजामुद्दीन का लाइसेंसी रिवॉल्वर एवं मोबाइल भी लेकर चले गए हैं। अपराधीगण मेरे पति एवं निजी गार्ड की हत्या करने के लिए मंटू शर्मा, अब जिन जिन लोगों पर यह नेम्ड FIR है, मंटू शर्मा, गोविंद कुमार के साथ साथ यहाँ पर जो है रंजय ओंकार सिंह के साथ साथ विक्रांत कुमार शुक्ला, वकील कासिम हुसैन उर्फ डॉलर और शेरू अहमद जो हैं, ये छह लोग नामजद अभियुक्त बनाए गए हैं। इसके साथ साथ ये नीचे में यहाँ पर लिखते हैं कि सुनियोजित षड्यंत्र के तहत मेरे पति की घटना स्थल पर बुलाकर के इस घटना को अंजाम दिया गया। इस घटना को दो मोटरसाइकिल पर सवार चार अपराधियों ने अंजाम दिया है। षड्यंत्र के तहत वकील कासिम हुसैन डॉलर पिता इकबाल हुसैन, साकिल लकड़ी दाढ़ी मारवाड़ी हाई स्कूल के पास थाना नगर का बार बार फोन करके अपने घर पर मेरे पति को बुला बुलवाया था। मेरे पति की हत्या की साजिश में और भी लोग शामिल हो सकते हैं, जिसकी जानकारी मिलने पर मैं बाद में सूचित करूंगी। घटना के सभी पहलुओं की जांच करते हुए उपरोक्त सभी व अन्य अज्ञात अपराधियों के खिलाफ उचित कार्रवाई जो है वो की जाए। यही हमारी हमारा बयान है। मैं अपने बयान पढ़ लिख करके सुन समझ करके लिया है तथा सही सही लिखा लिखा है, ये लिखा है और नीचे में उनका ये हस्ताक्षर है। दीपंदिता जो उनकी Wife हैं, जो जो हत्या हुई मुजफ्फरपुर के अंदर उसकी, और यहाँ पर जो FIR लॉज्ड हुई है वो FIR जो लॉज्ड हुई है ये इस तरीके से यहाँ पे उसमें जो आईपीसी के सेक्शंस लगाए गए हैं वो तमाम चीज़ें यहाँ पर लिखी गई हैं। तो ये वो पत्नी हैं आशुतोष शाही की दीपंदिता और उनका ये पूरा बयान है, जिस बयान के सहारे उन्होंने बताया है कि किस तरीके से उनके पति जो है आशुतोष शाही को जिस दिन हत्या हुई उस दिन लगातार फ़ोन करके बुलाया गया जो वकील है उसके घर पर, जो डॉलर है, और वहाँ पर ही इस पूरी साजिश को अंजाम दिया गया। दो मोटरसाइकिल पर चार अपराधी आते हैं, उनके जो बॉडीगार्ड्स थे उनकी हत्या होती है, खुद उनके पति की हत्या होती है, दो लोग घायल हैं और उसमें वो वकील डॉलर भी शामिल है। हालांकि छह लोगों को जिस जिन पर ये नेम्ड FIR की गई उसमें से तीन लोग जो हैं वो गिरफ्तार हो चुके हैं, लेकिन सबसे बड़ी चुनौती बनी हुई है मंटू शर्मा को लेकर के, क्योंकि उत्तर बिहार के लिए मंटू शर्मा किसी नासूर से कम नहीं है। पिछले कई सालों से मंटू शर्मा को पकड़ने में बिहार पुलिस पूरी तरीके से नाकाम रही है। लगातार मंटू शर्मा के बारे में कहा जा रहा है कि सत्ता संरक्षित अपराध कराने के लिए मंटू शर्मा और उसके गिरोह को सरकार और पुलिस वाले जानबूझ करके शह दे रहे हैं। इस पूरे मामले पर बहुत जल्द प्रेस कॉन्फ्रेंस होने की सूचना है। कहा यह जा रहा है कि पुलिस जिन तीन लोगों को गिरफ्तार इस मामले में कर चुकी है उसके साथ इस मामले का उद्भेदन कर सकती है। देखना होगा कि आने वाले वक्त में इस पूरे मामले का खुलासा क्या कुछ होता है, किन कारणों से हत्या हुई, क्योंकि वो जमीन के कारोबार से जो है आशुतोष शाही जुड़े हुए थे, समाज सेवी थे, मुजफ्फरपुर में उनकी अच्छी खासी पहचान थी, लेकिन हत्या के बाद कई तरह के सवाल जो है वो खड़े हुए हैं। और सवाल ये कि क्या एक बार फिर से मुजफ्फरपुर जो है वो एक तरीके से कहें कि जमीन के कारोबार को लेकर के एक बार फिर से इस तरह की गैंगवार को देखने के लिए फिर से आगे बढ़ गया है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।